प्रॉब्लम में हमारे पास जी इंट्रोडक्शन तो सेट से मतालिग विच अब देखेंगे कि जो सेट के हमने प्रॉपर डेफिनेशन सेटी की थी उसके मताबर कौन से गिवन सेट्स हैं जो के उन पे पूरा उतरेंगे और कौन से ऐसे हैं जो के नहीं उतरते अब A is equal to 2, 3, 4, 5, 4, 6, 7 अब हम देखें तो इसमें 4 जो इलेमंट है जो इसका मेंबर 4 है वो अगर आप देखें तो रेपीट कर रहा है जो के set की definition जो है जिसमें वो कहता है जिस set distinct elements की collection है तो distinct का मतलब है मुन्फरिद, mean के element repeat नहीं करेगा, अब इसमें four चुके repeat कर रहा है तो लहाजा ये set जो है वो नहीं है, ठीक है बाकी इसमें अगर आप देखें तो आपने braces इस्तमाल कर रखी हैं आपका जो name है वो भी capital letter के अंदर है, यानि अगर हम इसकी denotions हैं उन पर बात कर रहें, लेकिन set के अंदर element का repeat होना इसे set की definitions के मताबिक set नहीं करार देगा आगे है b जिसके अंदर elements है a, b, c, d, e, f, g यानि first seven letters of English alpha बैठा हैं इसका मतलब एक ऐसा set जिसको हम define भी कर सकते हैं describe कर सकते हैं well defined है, distinct है कोई element repeat नहीं कर रहा अगर आप देखें तो bracket जो हैं, वो भी दर्मियानी इस्तमाल हुई यानि braces ही इस्तमाल की है elf set का name जो है वो भी capital letter में लिखा है तो लेहाजा this is a set ये क्या हुआ एक set होगा जबके c है set of historical books अब historical books जो है हमने बात की थी कि set जो है well defined होता है कौन से historical books पिकिस अगर मैं ये statement दूँ और दो अलग अलग बंदों को बोलूँ कि आप इस statement को इस्तमाल करते हुए set के element लिखें तो दोनों बंदे मुख्लित तरह के historical books लो collect कर लेंगे इसका मतलब है कि जब उनके members को compare कि जाएगा तो वो एक जैसे नहीं होंगे लहाजा हम कह सकते है कि जो set of historical books है ये well defined नहीं है statement की तरह statement है एक description form में है लेकिन well defined नहीं है लहाजा ये भी एक set नहीं होगा दी पे चलते है दी के अंदर अगर आप देखे है capital alphabet है braces इस्तमाल कर रखी है element है 2, 3, 4 जबके यहाँ पर अगर आप देखे हैं तो 5 और 6 एक मजीद set हमने as an element के दोर पे introduce कराया यानि हमने बात पढ़ रखी है कि आप एक पूरे set को as an element of some other set लेख सकते है यानि किसी और set के अंदर उसको element के दोर पे लिखा जा सकता है लहाजा ये भी एक set होगा problem है set notation से मतलिख correct the proper notation for the sets given below अब हमने set को denote करने के लिए कुछ special चीजें पढ़ी थी जैसे कि set की जो bracket है वो दरम्यानी होनी चाहिए यानि braces इस्तामाल करते हैं हम set के name को capital alphabet में लिखते हैं हर member के बाद हम comma put करते हैं और set के अंदर element कोई repeat नहीं करता set जो है वो well defined होना चाहिए अब इस तरह की चीजें हमने study की थी अब उन चीजों के मताबिक हम देखते हैं कि कौन से यहां पर properly notate हुए हुए है और कौन से नहीं है और जिन में कोई mistake होगी तो हम उसको correct भी करेंगे सबसे पहले है n is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6 and आगे dot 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 है और यह चलता जा रहा है अब यहां पर देखें तो हमने braces भी इस्तेमाल कर ली यानि दिर्मियानी bracket भी इस्तेमाल की element भी कोई repeat नहीं कर रहा set को denote भी किया हमने capital alphabet से तो according to the जो हमारे पास जो चीजें हैं जिन के मताबिक हम set को denote करते हैं उसके मताबिक यह एक perfect set है जबकि z को देखें तो z is equal to dot dot dash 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 dot dot कह सकते हैं कि अब left side से यह set move कर रहा है towards zero, zero की तरफ और zero से फिर राइट साइड पे plus infinity की तरफ यानि यहां से minus infinity और plus infinity अब चुके यह अगर हम इसको पहचाने तो हमारे पास set of integers हैं क्यूंकि इसमें positive four numbers भी है positive natural number भी है negative natural number भी है और zero भी शामिल है लेकिन चुके bracket में नहीं हमने इसको brackets इसके लिए हमने नहीं इस्तेमाल की तो लहाज़ अगर हम यहां पे दर्मियानी bracket जिसको हम braces कहते हैं अगर more put कर दें तो यह एक set बन जाएगा इसी तरह से हम देखते है next set जो है के prime numbers is equal to 2, 3, 5, 7, 11 चुके तमाम वो numbers हैं जिनके factors यह यह अपना आप होंगे यह one होगा तो हर number के दो factors है तो तमाम वो numbers जिनके दो factors होते हैं वो prime numbers कहलाते हैं ठीक है अब factors इमराद वो number जो के 2 को completely divide करता है अब हम देखते हैं कि this set के अंदर क्या mistake है जो हमने denote कर रखा है उसमें क्या mistake है हमने bracket भी इस्तमाल की है लेकिन bracket हम इस्तमाल करते हैं दर्मयानी bracket इसको हम braces बोलते हैं यहाँ पे हम square bracket इस्तमाल करें यह बड़ी bracket लहाजा यही इसके अंदर एक mistake है अगर हम इसको braces के साथ replace कर दें तो यह इसके अंदर correction हो जाएगी यह इसके अंदर properly correction हो जाएगी जबकि अगर आप set w को देखें जो के set up for numbers है तो 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6 और आगे इस में सच कोई mistake नज़र नहीं आ रही braces हमने इस्तमाल कर रखी है capital alphabet से इसका name लिखा है और let's say अगर कोई एक element repeat कर रहा होता तो हम उस element को remove कर देते तो फिर भी वो उस तरह की mistake भी हम यहाँ पे देखते हैं लहाजा इसमें SH कोई mistake नहीं है तो यह भी एक proper denote हुआ हुआ set है कि अगर कुछ रखी है